FIBER CROPS, रेशेदार फसलें। रेशेदार या FIBER CROPS क्या हैं? फाइबर का अर्थ है रेशा। रेशेदार फसलें वे फसलें हैं जिनसे धागा बनाया जाता है। रेशेदार फसलों की मुख्य फसलें कपास और जूट हैं। कपास कपास एक जो है विश्वव्यापी रेशा है। सारे संसार में कपास का रेशों के जो है वस्त्र बनाए जाते हैं। आज जो है कई तरह के बनावटी रेशे प्रचलित हैं, परंतु कपास का अपना ही विशेष महत्व है। कपास के उत्पादन के लिए जो है कौन-कौन सी और कैसी भौगोलिक परिस्थितियाँ होनी चाहिए? सबसे पहले इसमें तापमान। कपास के उत्पादन के लिए जो है तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए और जो है मौसम जो है पाला रहित होना चाहिए, यानी कि साफ होना चाहिए, पाला नहीं होना चाहिए, क्योंकि पाले के कारण जो है कपास जो है अधिक जो है अच्छी उत्पादित नहीं होती है। इसकी कृषि के लिए जो है वर्ष में 210 दिन जो है पाला रहित होने चाहिए। चमकीली धूप और साफ मौसम जो है कपास के रेशे को अधिक चमकीला बनाता है और उत्पादन भी अच्छा होता है। फिर अब है कपास की कृषि के लिए वर्षा। कपास की कृषि के लिए वर्षा जो है 50 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक होनी चाहिए। वर्षा का वितरण जो है समान होना चाहिए। समान यानी कि ना तो अधिक बारिश होनी चाहिए, ना ही कम बारिश होनी चाहिए। फिर है कपास की कृषि के लिए मिट्टी। भारी दोमट मिट्टी जो है अथवा काली मिट्टी कपास के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। मिट्टी में चूने के अंश अधिक होने चाहिए। चूने का अंश कम होने से इसमें जो है हमें खाद डालनी पड़ती है। अब है कपास की कृषि के लिए धरातल किस तरह का होना चाहिए। कपास की कृषि के लिए जो है धरातल जो है समतल, मैदानी भाग जो है इसके लिए बहुत उपयोगी है। इसके खेतों में साधारण ढाल जो है होना चाहिए। अगर इसमें साधारण ढाल नहीं होगा तो इसके खेतों में पानी भर जाएगा। इससे कपास जो है की खेती जो है अधिक अच्छी नहीं होगी। फिर है कपास के लिए श्रम। कपास जो है एक ऐसी फ़सल है जिसमें जो है मशीनों का प्रयोग जो है कम उपयोगी माना जाता है। इसलिए इसके जो है, इसके लिए मजदूरों की अधिक आवश्यकता होती है। फिर है कपास के का उत्पादन और उसका वितरण। कपास के उत्पादन में भारत का अपना विशेष स्थान है। कपास के क्षेत्र के क्षेत्रफल की दृष्टि में जो है, कपास जो है भारत का दूसरा स्थान है, प्राप्त किया है। और जो है उत्पादन की दृष्टि से भारत का चौथा स्थान है। महाराष्ट्र और गुजरात में, महाराष्ट्र और गुजरात जो राज्य हैं, कपास के उत्पादन में भारत में सबसे आगे हैं। उत्पादन की दृष्टि से कभी तो महाराष्ट्र में कपास अधिक उत्पन्न हो जाती है तो कभी जो है गुजरात में कपास का उत्पादन जो है अधिक होता है। फिर है कपास जो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ये राज्य अपने देश की जो है उन्नीस पॉइंट पाँच प्रतिशत कपास जो है उत्पन्न करता है। यहाँ की जो कपास है छोटे रे, छोटे तथा लंबे रेशे वाली दोनों प्रकार की कपास जो है यहाँ उत्पन्न की जाती है। इसके बाद जो है पंजाब पंजाब कपास के उत्पादन में पंजाब का जो है चौथा स्थान है। पंजाब में कपास की कृषि सिंचित भूमि की पर ही की जाती है, यानी कि जहाँ पर सिंचाई होती है वहीं पर जो है पंजाब में कपास जो है उत्पादित की जाती है। फिर इसके बाद है हरियाणा। हरियाणा।
हरियाणा। हरियाणा पंजाब के पश्चात जो है हरियाणा में जो है कपास जो है प्रति हेक्टेयर उपज जो है अधिक है। यानी कि इसके पंजाब के बाद जो है इसके उत्पादन में हरियाणा राज्य का स्थान है। वहाँ पर भी सिंचाई की सुविधा के कारण जो है कपास की कृषि जो है की जाती है। फिर है इसके बाद कर्नाटक। कर्नाटक जो है कर्नाटक कर्नाटक ये राज्य भी कपास के उत्पादन में जो है मुख्य स्थान प्राप्त किया है। यानी कि कर्नाटक में भी जो है कपास उत्पादित की जाती है। भारत की लगभग जो है छः प्रतिशत कपास जो है कर्नाटक में जो है उत्पादित की जाती है। फिर है तमिलनाडु। तमिलनाडु ये राज्य भी भारत की लगभग छः प्रतिशत कपास जो है उत्पादित करता है। यहाँ की जलवायु जो है कपास की कृषि के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। फिर है राजस्थान। राजस्थान में भी जो है सिंचाई की सहायता से लंबे रेशे वाली कपास की कृषि की जाती है। फिर है इसके बाद हम पटसन के बारे में अध्ययन करेंगे। पटसन जूट। पटसन भी एक जो है रेशेदार फसल है। ये एक सस्ता रेशा है। इससे टाट, चटाई और बोरे बनाए जाते हैं। पटसन के उत्पादन के लिए भौगोलिक दशाएँ क्या हैं, क्या क्या होनी चाहिए, यानी कि इसके लिए भौगोलिक परिस्थितियाँ कैसी होनी चाहिए। इसके लिए तापमान जो है, पटसन भी जो है एक उष्ण जलवायु वाला पौधा है। इसके लिए लगभग 27 डिग्री सेल्सियस जो है सेल्सियस तापमान जो है होना चाहिए। और फिर है इसमें वर्षा। वर्षा जो है इसके लिए जो है कम से कम वार्षिक जो है वर्षा पचास एक सौ पचास सेंटीमीटर तक जो है होनी चाहिए।
अब है पटसन की कृषि के लिए धरातल किस तरह का होना चाहिए। पटसन की कृषि के लिए जो है धरातल जो है समतल, मैदानी तथा डेल्टाई जो है प्रदेश हैं, इसके लिए जो है बहुत ही उपयोगी माने जाते हैं। फिर है इसके लिए मिट्टी। कपास की उत्पादन के लिए जो है दोमट मिट्टी जो है बहुत अधिक उपयोगी होती है। पटसन की कृषि के लिए जो है मिट्टी को बहुत कमज़ोर, पटसन की जो है कृषि है मिट्टी को बहुत कमज़ोर कर देती है, अतः इसको निरंतर खाद की जो है आवश्यकता होती है। फिर है श्रम। पटसन को बोने, काटने तथा साफ करने के लिए सस्ती तथा कुशल मजदूरों की आवश्यकता होती है, इसलिए अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्रों में ये जो है उगाया जाता है, यानी कि इसके लिए एक सस्ते और कुशल श्रम, कुशल जो है श्रमिक की ज़रूरत होती है। अब है पटसन का उत्पादन और वितरण। पटसन जो है के उत्पादन के लिए जो है पश्चिम बंगाल, बिहार, असम राज्य अधिक महत्वपूर्ण है। उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और मेघालय अन्य जो है पटसन उत्पादक राज्य हैं। सबसे पहले जो है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल हमारे देश में पटसन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। इस राज्य में देश का लगभग जो है पचहत्तर प्रतिशत पटसन उत्पन्न किया जाता है। फिर है इसमें बिहार। बिहार यहाँ भारत का जो है सोलह प्रतिशत पटसन जो है उत्पन्न किया जाता है। प्रति हेक्टेयर उपज पश्चिम बंगाल तथा असम की अपेक्षा कम है। फिर है इसमें असम। असम पटसन के उत्पादन में असम का पश्चिम बंगाल तथा बिहार के बाद जो है तीसरा स्थान है। यहाँ भारत की छः प्रतिशत पटसन जो है उत्पन्न की जाती है। फिर है इसमें उड़ीसा।
उड़ीसा उड़ीसा में महानदी का डेल्टा जो है, उड़ीसा में जो है महानदी का डेल्टा जो है कृषि, इसकी पटसन की कृषि के लिए बहुत ही उपयोगी है। यहाँ केवल कटक जिला उड़ीसा का जो है पचासी प्रतिशत जो है प्रतिशत पटसन पैदा करता है। अन्य उत्पादक जिले भी जैसे बालासोर, पुरी तथा क्योंझार हैं। इस प्रकार जो है पश्चिम बंगाल, असम, पश्चिम बंगाल, असम, असम, बिहार, उड़ीसा मिलकर जो है भारत का जो है ये सारे राज्य जो है मिलकर भारत का सतानवे प्रतिशत पटसन उत्पन्न करते हैं और शेष जो है पटसन उत्तर प्रदेश के जो है उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग और फिर जो है मेघालय मेघालय क्षेत्र में जो है उत्पन्न किया जाता है। मैं Samita, government senior secondary school Tyara, district Kangra.